फ्रेंड्स, Google business profile पे फोटो कैसे ऐड करना है, किस किस टाइप का फोटो ऐड किया जाता है, उसका टेक्निकल स्पेसिफिकेशन क्या है, साइज क्या है और किस किस चीज़ों का ध्यान रखना है, वो इस वीडियो में मैं इन डिटेल्स में बताने वाला हूँ। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं बंसीधर, RND Digital में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, वीडियो इंपॉर्टेंट है, आपको बने रहना होगा इस वीडियो के एंड तक। एंड में अगर आपको वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर जरूर करना। आप फ्रेंड्स अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि यहाँ पे हम Digital Marketing के रिलेटेड सारे video completely free of cost में आपके लिए लाते रहते हैं। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, Google Business profile पे फोटो कैसे ऐड करना है उसका इन डिटेल्स में अभी हम बात करेंगे। सो फोटो ऐड करने से पहले हमको थोड़ा सा फोटो का गाइडलाइंस हमें समझ लेना चाहिए। बहुत सारे लोगों को गाइडलाइंस जो है नहीं पता है। आप यहाँ देख सकते हैं, मैं Google Business Profile का जो आर्टिकल्स है, Google Business Profile का जो हेल्प है, वहाँ मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए लिखा है फोटो एंड वीडियो गाइडलाइंस। अभी इस वीडियो में हम फोटो गाइडलाइंस का बात करेंगे। सो जब आप Google Business Profile पर आप फोटो अपलोड करेंगे, आपको ये सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। जि-, जितना चीज़ को मैंने हाईलाइट किया, सिलेक्ट किया, उतना चीज़ का आपका ध्यान रखना है। सो, सबसे पहले जब आप फोटो अपलोड करेंगे, आपका फोटो का जो फॉर्मेट होना चाहिए वो जेपीजी या फिर पीएनजी होना चाहिए, ये ध्यान रखें। इसके अलावा दूसरा कोई अगर फॉर्मेट आप अपलोड करेंगे, आपका फोटो जो है रिजेक्ट हो जाएगा। बहुत सारे लोगों का फोटो रिजेक्ट होता है, उनको नहीं समझ आता है, ये वन ऑफ द रीजन है। उसके बाद फोटो का साइज क्या होना चाहिए, जो भी फोटो आप अपलोड करना चाहते हैं वो फोटो 10 केबी से कम नहीं होना चाहिए और 5 एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मतलब यहाँ पे जो लिखा है बिटवीन 10 केबी एंड 5 एमबी, यानी 5 एमबी से ज़्यादा फाइल होगा तो नहीं चलेगा और 10 केबी से कम साइज होगा तो नहीं चलेगा। तो फोटो का साइज इसमें जरूर आपको ये वाले ध्यान रखना है। उसके बाद यहाँ पे फोटो के रेजोल्यूशंस क्या होना चाहिए, जो Google Business Profile का जो रिकमेंडेड रेजोल्यूशन है, मतलब जो Google Business Profile पे जो रेजोल्यूशन सबसे बेस्ट फिट होता है वो है 720 पिक्सल टॉल बाय 720 पिक्सल वाइड। तो ये गूगल खुद जो है रिकमेंड कर रहा है बेस्ट रेजोल्यूशन। इसके अलावा गूगल यहाँ पे मिनिमम रेजोल्यूशन बता रहा है कि आपका जो प्रोफाइल, आप जो फोटो आप अपलोड करेंगे उसका कम से कम रेजोल्यूशन जो है वो 250 पिक्सल बाय 250 पिक्सल होना चाहिए। 250 पिक्सल से रेजोल्यूशन अगर आपका कम है तो वो फोटो नहीं चलेगा, रिजेक्ट हो सकता है। यहाँ मैं मेरा एक पर्सनल ओपिनियन मैं आपको देना चाहता हूँ।
और 720 पिक्सल अगर आप कर पा रहे हो तो बहुत अच्छा है। मैं most of the time 1080 by 1080 upload करता हूँ, जो इंस्टाग्राम का साइज है, और वो कभी भी रिजेक्ट नहीं हुआ है, कभी भी रिजेक्ट नहीं होता है। तो वो मेरा पर्सनल अनुभव है। अगर आप चाहेंगे इंस्टेड ऑफ 720 आप 1080 बाई 1080 भी आप ट्राई कर सकते हैं। मान लीजिए कि आप इंस्टाग्राम के लिए आप पोस्ट बनाए हैं तो सेम जो फोटो है आप यहाँ अपलोड कर सकते हैं, तो आपको दोनों अलग-अलग साइज आपको मेंटेन नहीं करना पड़ेगा। हाँ, 1080 के अबव लेंगे तो तकलीफ होगा, लेकिन 720 रिकमेंडेड है और मेरा रिकमेंडेशन है 1080 बाई 1080। उसके बाद ये एक चीज़ खास आपको ध्यान रखना है, क्वालिटी। सो क्वालिटी में आपको कुछ चीज़ ध्यान रखना है जो मैं आपको इस पढ़ के इसका मीनिंग बता दूंगा। मतलब जब आप फोटो आप डालेंगे उस फोटो में बहुत सारे एडिटिंग नहीं होना चाहिए, वो फोटो एकदम क्लियर होना चाहिए। लोग क्या करते हैं, बहुत सारे टाइप के फिल्टर्स वगैरह डाल देते हैं, उसको बहुत सारी चीज़ें एडिट कर देते हैं और वो फोटो रियल नहीं लगता है। सो गूगल में वो फोटो रिजेक्ट हो जाता है। आपको एडिटिंग नहीं करना है। अगर आप एडिटिंग कर रहे हैं तो थोड़ा बहुत एडिट करना है, आपको ऐसे एडिट नहीं करना है कि फोटो रियल ना लगे। सो फोटो हमेशा रियल चीज़ को रिप्रेजेंट करना चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आपको ये देखना है कि Google business profile पर आप किस टाइप के फोटो आप ऐड कर सकते हैं। तीन टाइप के फोटो आप ऐड कर सकते हैं। पहला है लोगो आप ऐड कर सकते हैं, दूसरा कवर फोटो आप ऐड कर सकते हैं। ये देखिए तीन टाइप का फोटो आप ऐड कर सकते हैं Google business profile पे। एक आप लोगो ऐड कर सकते हैं, दूसरा कवर फोटो ऐड कर सकते हैं, तीसरा बिजनेस फोटो ऐड कर सकते हैं। हालांकि लोगो एंड कवर फोटो जो है ये वन टाइम है, आप लोगो हमेशा एवरी हफ्ते या एवरी मंथ आप ऐड नहीं करेंगे, वन टाइम एक्टिविटी है। कवर फोटो भी मोस्टली वन टाइम एक्टिविटी है, आप छः महीने में एक बार आप चेंज कर सकते हैं। लेकिन जो बिजनेस फोटो है ये आप एवरी डे ऐड कर सकते हैं, एवरी वीक ऐड कर सकते हैं, जैसे आपको कन्वीनियंट है। इसमें आपका प्रोडक्ट्स हो सकता है, आपका सर्विसेज हो सकता है, कोई ऑफर हो सकता है, कोई इवेंट रिलेटेड चीज़ें हो सकता है, कोई सोशल प्रूफ हो सकता है, कोई बिहाइंड द सेंस का फोटो हो सकता है। तो ये तीन टाइप का फोटो आप अपलोड कर सकते हैं। अब मैं आपको प्रैक्टिकल बताऊंगा कि आपको कैसे अपलोड करना है। अपलोड करने के लिए आपको आपका प्रोफाइल पे आ जाना है। प्रोफाइल पे आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये न्यू डैशबोर्ड है, यहाँ पे ऐड फोटो लिखा हुआ है। तो ऐड फोटो पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे, जैसे मैंने आपको यहाँ बताया था, यहाँ पे आपको बताया था कि तीन टाइप के फोटो ऐड कर सकते हैं, तो यहाँ आप देख सकते हैं तीन टाइप के फोटो ऐड कर सकते हैं। जहाँ पे, अ, लोगो एंड कवर फोटो का बात हो गया, क्योंकि इसको सिर्फ एंड सिर्फ वन टाइम ही ऐड करना है। यहाँ पे वो फोटो जो है, जो सबसे टॉप वाले जो है, ये आपको कंटिन्यू करना है और कंटिन्यूसली लगेगा आपका प्रोफाइल को रैंक करने के लिए। तो जैसे ही यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, ये छोटा सा एक विंडो ओपन हो गया। यहाँ पे आप आपका फोटो को ड्रैग कर सकते हो या फिर सीधा आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। अभी हमने एक फोटो रखे हैं जिसको मैं आपको ड्रैग करके दिखा देता हूँ।
तो यहाँ पे ये फोटो हमने रखा है, ये मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया। सो जैसे ही ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया, ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो, जैसे नॉर्मल अपलोड, अपलोड करते हैं ऐसे आप अपलोड कर सकते हो। देखो फोटो अपलोडेड लिखा हुआ आ गया और यहाँ पे लिखा हुआ आ गया कि your photo is being automatically processed proceed before it appears on business profile. तो यहाँ पे फोटो ऑलरेडी अपलोड हो गया। और ज़्यादा अपलोड करना है तो यहाँ पे ऐड मोर फोटो पे क्लिक करके आप अपलोड कर सकते हैं। इस फोटो को अगर आप देखना चाहेंगे, सी फोटो करके आप क्लिक करेंगे तो फोटो आपको दिखाई देने लगेंगे। यहाँ पे देखिए फोटो ये दिखाई दे रहा है। अभी इमीडिएटली हमने ये फोटो को अपलोड किया है, इसके लिए यहाँ पे ये पेंडिंग ऑप्शंस दिखा रहा है। थोड़े टाइम के बाद जैसे ही गूगल से अप्रूव आ जाएगा तो पेंडिंग वाले ऑप्शन जो है ये हट जाएगा। जैसे मैं एग्जांपल नीचे वाले फोटो को आप दिखाऊंगा, यहाँ पे देखिए कुछ भी पेंडिंग लिखा नहीं है। नीचे फोटो को देखिए यहाँ पे कुछ भी पेंडिंग लिखा नहीं है। तो अभी ये प्रोफाइल पे मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पे ये जो फोटोग्राफ्स आप देख पा रहे हैं, ये फोटोग्राफ देखिए बहुत ज़्यादा एडिट नहीं है। जैसे ही हमने फोटोग्राफी किए थे ऐसे ही सेम टू सेम हमने यहाँ पे अपलोड किए हैं। सिर्फ हमारा ब्रांडिंग के रिलेटेड छोटा सा लोगो डाले हैं और इंस्टा हैंडल डाले हैं। इसके अलावा और ज़्यादा कुछ यहाँ नहीं लिखा है। मतलब एडिटिंग का अगर बात करूँ तो यहाँ पे हमने बहुत ज़्यादा एडिटिंग नहीं किए हैं, यानी हमने एडिटिंग ही नहीं किए हैं, हमने सीधा रॉ फोटो को ही डाल दिया है, सिर्फ हमारा इंस्टा हैंडल और लोगो ऐड करके। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका फोटो हो गया अपलोड। अभी मैंने जो फोटो अपलोड किया उसका टेक्निकलिटी आपको बताऊंगा। आपको ऐसा लगेगा कि मैं तो कुछ भी ऐड कर दिया। इस फोटो का प्रॉपर्टीज चेक कर लेते हैं। देखिए इसका प्रॉपर्टीज अगर मैं चेक करूं, जैसे आपको बताया था कि फोटो जेपीजी या पीएनजी होना चाहिए, यहाँ आप देख सकते हैं। मैं इसका डिटेल्स में जाता हूँ। सबसे पहले आप देख सकते हैं डायमेंशन। ये फोटो मैंने आपको बताया कि मैं हमेशा यूज़ करता हूँ थाउजेंड एटी बाई थाउजेंड एटी। यहाँ पे आप देख सकते हैं फोटो का जो पिक्सल हमने लिए हैं थाउजेंड एटी बाई थाउजेंड एटी ये लिए हैं। यहाँ पे आपको ये चीज़ क्लियर हो गया। दूसरा फोटो का जो टाइप है यहाँ पे पीएनजी हमने यूज़ किया है। जेपीजी और पीएनजी दोनों यूजफुल है, आपको जो कन्वीनियंट है वो ले सकते हैं। मैं ज़्यादातर टाइम पे पीएनजी प्रीफर करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे साइज़ देखिए 1.46 एमबी है। जैसे हमने पहले सीखे हैं कि 10 केबी से कम नहीं होना चाहिए, 5 एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 1.46, अ, एमबी है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप आपका Google Business Profile पे आप फोटो अपलोड कर सकते हैं। मैं यहाँ रेकमेंड करूँगा आप इसको सोशल मीडिया के तरीके से आप यूज़ करिए। आप कंसिस्टेंटली आप फोटो अपलोड कर सकते हैं। और मैंने जैसे बताया खाली प्रोडक्ट्स फोटो नहीं, जैसे सोशल मीडिया में आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के फोटो आप अपलोड करते हैं ऐसे अपलोड कर सकते हैं। जैसे आप सोशल मीडिया के लिए कंटेंट कैलेंडर बनाते हैं, सिमिलरली Google Business Profile के लिए भी आप कंटेंट कैलेंडर बना सकते हैं, ताकि ये भी रैंकिंग फैक्टर में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, क्योंकि गूगल देखता है आपका कंसिस्टेंसी, रेलिवेंसी, एक्यूरेसी, ये सारी चीज़ें गूगल देखता है। तो इसके लिए फ़ोटो पोस्ट करना रेगुलरली और राइट तरीके में पोस्ट करना बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। I hope ये आप अभी तक सीख गए होंगे और आप प्लीज़ हमेशा एक कंसिस्टेंसी मेंटेन करना। आपका मान लीजिए कि कैपेसिटी आप रोज पोस्ट कर सकते हैं तो करना, अगर आप हफ्ते में एक बार फोटो पोस्ट कर सकते हैं तो करना, लेकिन उसको मेंटेन करना। आपको लगता है कि हफ्ते में दो पोस्ट आप कर सकते हो तो करना, लेकिन ये कंसिस्टेंसी मेंटेन करना। ऐसे नहीं कि आज आपने किए, पंद्रह दिन के बाद पांच फोटो अपडेट कर दिए, छह महीने के बाद आके पच्चीस फोटो अपडेट कर दिए, ऐसा प्लीज मत।